Hello students, NCERT maths class ninth में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली दो दशमलव चार में प्रश्न क्रमांक चार हल करेंगे, जिसमें हमें गुणनखंड ज्ञात करना है। तो सबसे पहली बात यह है कि गुणनखंड क्या है। तो गुणनखंड में दो शब्द हैं, पहला है गुणन और दूसरा है खंड। अब यहाँ पे इसका मतलब ये निकलता है कि ऐसे दो खंड, खंड का अगर अच्छे से समझा जाए तो खंड मतलब होता है हिस्सा या फिर भाग, और गुणन का मतलब होता है उनका आपस में गुणा। तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि वे अगर हिस्सा हैं और उनका आपस में गुणा कर देंगे तो वो हिस्सा या भाग गुणनखंड कहलाएगा। आइए इसको थोड़ा हम अच्छे से समझते हैं। जैसे आपके पास दो हिस्से हैं, दो हिस्से, जैसे कि पहला हिस्सा है x प्लस तीन और दूसरा हिस्सा है x प्लस चार। तो ये हैं दो गुणनखंड। लेकिन ये किसके गुणनखंड हैं ये हमें तब पता चलेगा जब हम इनका आपस में गुणा कर देंगे। इसका मतलब है कि जब हम आपस में गुणा करेंगे, जैसे x का गुणा इन दोनों में होगा x प्लस चार और प्लस थ्री का गुणा भी इन दोनों में होगा x प्लस चार। तो x x का x वर्ग, x का चार में होगा तो चार एक्स, तीन का x में होगा तो तीन एक्स और तीन चौके बारह। ये चार एक्स और तीन एक्स आपस में जुड़ जाएंगे, बाकी और कुछ नहीं जुड़ रहा है। तो x वर्ग प्लस चार और तीन सात एक्स प्लस बारह। तो ये जो है आपको यहाँ पे एक बहुपद मिलेगा। इसके गुणनखंड कौन है? ये दोनों, ये। तो अब इसका मतलब ये साफ हो गया है कि गुणनखंड में खंड यानी हिस्सा, इसके कितने भाग हैं? इसके दो भाग हैं, पहला भाग और दूसरा भाग। तो ये इनके गुणनखंड हैं, अगर इनका आपस में गुणा कर दिया जाए तो ये संख्या बनेगी। तो इस सवाल को समझने के लिए हमें थोड़ा यहाँ पे समझना होगा कि हमें क्वेश्चन में ये दिया गया है और कहा गया है कि उसके गुणनखंड निकालिए, इस तरीके से दो खंड निकालिए। तो क्वेश्चन में हमें इस तरीके से क्वेश्चन दिया गया है, आप क्वेश्चन को देख सकते हैं कि यहाँ पे बिल्कुल उसी तरीके से दिया गया है और हमें निकालना कैसा है इसका, खंड के रूप में, यानी कि इस तरीके से इनके आंसर निकालने हैं। ये गुणनखंड होंगे, जैसे पहले का गुणनखंड इस तरीके से आएगा, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे संख्याएं। तो ऐसा हमें करना है। तो एक ऐसी कौन सी विधि है जिसके जरिए हम गुणनखंड निकालेंगे? तो आइए पहला क्वेश्चन हम अलग से लिखते हैं, इसके बाद क्रम से करते जाएंगे और आपको पूरा समझ में आएगा कि किस तरीके से करना है। गुणनखंड निकालना बेहद ही आसान होता है। आइए पहला क्वेश्चन अलग से लिखते हैं। तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन और ये हमारा रफ वर्क होगा यहाँ पे, ताकि आपको समझाया जा सके उचित तरीके से।
तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये देखना है कि जब भी आपको गुणनखंड निकालना हो तो देख चेक करना है उसमें कि आपको तीन पद दिए गए हैं कि नहीं। पहला पद, दूसरा पद और तीसरा पद। अगर ये तीन पद दिए गए हैं तो समझ जाइए कि इसको हल करना बहुत ही सिंपल है। चार पद हैं तो भी सिंपल होता है, लेकिन अभी आप फोकस कीजिए केवल तीन पद वाले जो बहुपद दिए होते हैं उनके गुणनखंड कैसे निकालते हैं। तो पहला स्टेप क्या है? पहला स्टेप है, अच्छे से समझना है कि सबसे आखिरी वाली संख्या का गुणा सबसे पहले वाली संख्या में ही करना है, संख्या का गुणा संख्या में। तो बताइए, सबसे आखिरी में यहाँ पे अचर पद क्या है? एक है। और यहाँ पे सबसे पहली क्या है? बारह। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे हमने यहाँ पे चार हमें जो बहुपद दिए गए हैं, इसमें अगर हम दूसरे क्वेश्चन में देखें तो सबसे आखिरी वाली संख्या क्या है? तीन। और सबसे पहली संख्या क्या है? दो। तीसरे में देखिए, सबसे आखिरी वाली संख्या क्या है? छः। और सबसे पहले वाली संख्या क्या है? छः। तो इसका गुणा इसमें करेंगे, इसका गुणा इसमें करेंगे, इसका गुणा सबसे आखिरी वाली संख्या है चार, इसका गुणा तीन में करेंगे, केवल संख्या का। तो ये पहला स्टेप होता है। आइए वापस चलते हैं। तो सबसे आखिरी संख्या एक है और सबसे पहली संख्या बारह है, तो बारह एकम बारह, ये पहला स्टेप हुआ। तो उत्तर कितना आया? बारह ही आया। अब दूसरा स्टेप ये है कि ऐसी दो संख्याएं खोजना है जिनका गुणा बारह हो। तो देखिए, जिनका गुणा बारह होता हो तो बारह एकम बारह, इनका गुणा भी बारह होता है। छह दूनी बारह, इसका गुणा भी बारह होता है। ये आपको मन से सोचना है कि बारह किस किस में आता है। फिर चार की दुनिया में भी आता है, चार तिया बारह। अब इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि ती चौके बारह, लेकिन नहीं लिखना है क्योंकि ती चौके बारह और चार तिया बारह दोनों में तीन और चार ही संख्या, तो उनको एक बार लिखना है। इसी तरीके से ये भी नहीं लिखना है कि दो छः बारह, क्योंकि छः दूनी तो लिख गया, तो रिपीट नहीं करना है, और तो नहीं आता ना। चलिए, अब ये बारह हो गया, लेकिन इनमें से इन तीन संख्याएं हमें यहाँ पे तीन जोड़े मिले हुए हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। इन तीनों में से हमें केवल एक संख्या सिलेक्ट करनी है जो हम यहाँ पे लिखेंगे, लेकिन कौन सी लिखेंगे? अब इसको ध्यान से देखिए।
बीच वाली संख्या डिसाइड करती है कि इन तीन जोड़े में से कौन सा जोड़ा सिलेक्ट होगा। बीच वाली संख्या देखिए क्या है, सात एक्स है ना। तो इनमें से ऐसी कौन सी संख्या है जिनका जोड़ सात होता है? क्या बारह और एक को जोड़ने से सात आता है? नहीं, बारह और एक को जोड़ने से तो क्या आता है, तेरह आता है। छह और दो जोड़ने से आता है क्या सात? नहीं आता है। छह और दो जोड़ने से तो आठ आता है ना। लेकिन चार और तीन जोड़ने से सात आता है। तो संख्याएं कौन सी सिलेक्ट होंगी? चार और तीन। तो आप इसको चार तीन नहीं बोलेंगे क्योंकि हमारा सात एक्स के फॉर्म में है, तो इसे हम बोलेंगे चार एक्स और तीन एक्स। लेकिन जरा ध्यान दीजिए कि क्या सात हमारा प्लस में है कि माइनस में है? माइनस में है। तो इनको हमें इस तरीके से लिखना है कि ये जो सात एक्स है ये माइनस का सात एक्स बने। तो बड़ा ही सिंपल है, आपको क्या करना है, माइनस का चार एक्स लेना है और माइनस का ही तीन एक्स लेना है, तो दोनों जुड़ के माइनस के ही क्या हो जाएंगे, सात एक्स हो जाएंगे ना। तो इसलिए अब हम सात एक्स ना भी लिखें तो कोई बात नहीं, हम उसकी जगह पर माइनस सात एक्स माइनस चार एक्स प्लस माइनस तीन एक्स लिख देंगे या माइनस चार एक्स माइनस तीन एक्स लिख देंगे, तो हम सात एक्स नहीं लिखेंगे। और ये वाली संख्या भी ज्यों की त्यों और ये वाली संख्या भी ज्यों की त्यों। फिर से समझिए, पहला स्टेप क्या था, आखिरी वाली संख्या का गुणा पहली वाली संख्या में करना है। पहला स्टेप यही है ना, आखिरी वाली संख्या का गुणा पहली वाली संख्या में करना है। जितना उत्तर आता है अब वो हमें गुणा में देखनी होती है कि कौन-कौन सी ऐसी संख्याएं हैं जिनका उत्तर वही आता है। जैसे बारह एकम बारह हो गए छह, लेकिन सूटेबल संख्या कौन होती है, जो बीच वाली संख्या होती है उससे डिसाइड होता है। उन दोनों संख्याओं का जोड़ बीच वाली संख्या होनी चाहिए, जैसे कि चार और तीन कितनी हुई थी, सात हुई थी। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको ज्यों का त्यों लिखेंगे। देखिए हल करते समय पहली बात तो ये है कि हमें पहले क्वेश्चन ही ज्यों का त्यों लिखना होता है, उसके बाद हमें ये वाली संख्या ज्यों की त्यों लिखनी है, बारह एक्स वर्ग। और सात एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस चार एक्स और माइनस तीन एक्स, माइनस चार एक्स माइनस तीन एक्स। ये सात एक्स की जगह पर ये आ गया। और पहली संख्या और आखिरी संख्या में कोई चेंजेस नहीं होते हैं, ज्यों की त्यों ही लिखी जाती है, बस इतना ही है। अब इसके बाद यहाँ पर टोटल चार पद हो जाते हैं, एक, दो, तीन और चार। तो अब क्या करना है, दो दो पदों में से कॉमन निकालना है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ x है, कॉमन का मतलब होता है ऐसी संख्या बाहर निकालना है जो इन दोनों में हो। तो यहाँ पे x है, यहाँ पे भी x है, तो हम x तो इन दोनों से ले सकते हैं ना, तो हमने x ले लिया।
साथ में यहाँ पे चार है और चार का भाग भी बारह में जाता है तो यहाँ पे हम चार भी ले सकते हैं। तो हमने चार कॉमन ले लिया और एक्स कॉमन ले लिया। तो अब ब्रैकेट में इन दोनों का लिखेंगे कि क्या बचता है, इन दोनों में से अब क्या बचा वो यहाँ पे लिखेंगे, कंपैरिजन करेंगे इससे। चलिए चार तिया बारह, कितने बार गया था? तीन बार। अब यहाँ पे x वर्ग था, इसका मतलब इसके पास दो x थे, एक x निकल गया तो एक x तो बच गया। फिर क्या है? माइनस, तो माइनस लगा दिया। चार एक्स ये पूरा का पूरा बाहर आ गया, क्योंकि चार एक्स हमने इससे लिया है तो ये पूरा बाहर आ गया। तो जब पूरा का पूरा बाहर आएगा तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा, तो एक लिख सकते हैं। इसी तरीके से अब इन दोनों में अलग देखना है कि क्या कॉमन निकलेगा। इन दोनों में क्या कॉमन है? इन दोनों में यहाँ तीन है तो यहाँ नहीं है, यहाँ एक्स है तो यहाँ भी नहीं, इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो जब दोनों संख्याओं में, दोनों पदों में कुछ भी कॉमन ना हो तो हम एक कॉमन लेते हैं और चिन्ह वही रहेगा जो यहाँ पे लगा है। चिन्ह यहाँ किसका लगा है? माइनस का, तो माइनस का ही रहेगा, लेकिन एक कॉमन आएगा क्योंकि यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है। तो एक कॉमन लिया, तो जब माइनस का कॉमन हो साथ में तो अंदर का चिन्ह बदल के पूरी संख्या लिखते हैं। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे तीन एक्स माइनस, ये जो प्लस है ये माइनस में चेंज होगा क्योंकि माइनस कॉमन है, और यहाँ पे एक ज्यों का त्यों, क्योंकि कुछ भी कॉमन नहीं है तो ये ज्यों का त्यों लिखा। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे करते हैं। अब ये दो ब्रैकेट जो है ये दो जगह लिखे हैं तो इनको एक जगह लिख देते हैं। इसका मतलब है कि हमने तीन एक्स माइनस वन को कॉमन निकाला है। तो जब इसको हमने कॉमन निकाला तो क्या बचा? चार एक्स माइनस वन, जो बाहर है इनको अंदर लिख लेते हैं, तो चार एक्स माइनस वन। तो ये देखिए दो टुकड़े हो गए, यही तो गुणनखंड है इसके, तो यही हमें करना था। तो तीन एक्स माइनस वन और चार एक्स माइनस वन, पहला क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व होगा। तो ये क्वेश्चन थोड़ा मैंने डिटेल से बताया है क्योंकि एक बार आप इसको देख लोगे कैसा करना है तो फिर आप इसको सीख जाओगे कि अच्छा इस तरीके के क्वेश्चन कैसे होते हैं। है कुछ नहीं, बस समझने वाली बात होती है। अगर आप इसको अच्छे से समझ जाओगे तो निश्चित ही आप इसको अच्छे से कर पाओगे। जैसे कि दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अब हमारा जो रफ है वो यहाँ साइड से चलेगा। ये बताइए, आखिरी वाली संख्या का गुणा पहली वाली संख्या में करते हैं तो तीन दूनी कितना आया? छः। कितना आया? छः। अब ऐसी दो ऐसी संख्या खोजिए जिनका गुणा छः होता है। तो सबसे पहले तो छः एकम छः होता है, फिर तीन दूनी छः होता है। छः एकम छः करो तो भी छः आता है, तीन दूनी छः करो तो भी छः आता है। अब दो तिया छः कर दो तो भी, लेकिन तीन दूनी लिख गया है तो दो तिया लिखने की जरूरत नहीं है, दो गुणे तीन लिखने की जरूरत नहीं है, ये आता है छः। लेकिन इन दोनों संख्याओं के जोड़े में से हमें एक जोड़ा सिलेक्ट करना है, वो कौन सा होगा, वो बीच वाली संख्या डिसाइड करेंगे। यहाँ पे क्या लिखा है, सात एक्स, क्या लिखा है ना, सात एक्स लिखा है। तो सबसे पहले सात एक्स है तो तीन और दो जोड़े से क्या सात आते हैं, आंसर है नहीं, तीन और दो जोड़ने से तो पाँच आते हैं, लेकिन छः और एक जोड़ने से सात, तो संख्याएं कौन सी सिलेक्ट होंगी, छः और एक। तो इसलिए सबसे पहले हम इसको हम ज्यों का त्यों लिखेंगे, जैसे कि दो एक्स वर्ग धन सात एक्स धन तीन। इसके बाद ये पहली संख्या हम ज्यों की त्यों लिख देते हैं और दूसरी संख्या भी ज्यों की त्यों, ये आखिरी वाली संख्या भी ज्यों की त्यों, लेकिन बीच वाला स्टेप जो उसको बस चेंज करते हैं। सात एक्स की जगह पर हम छः एक्स और एक एक्स लिखेंगे, तो छः एक्स प्लस एक एक्स ये लिख दिया। तो इस तरीके से ये चार पदों में कन्वर्ट हो जाएगी। अब हमें क्या करना है कि चार पदों में से दो दो पदों में से कॉमन निकालना है। तो देखिए यहाँ पे दो है और दो की दुनिया में छः आता है ना, इसलिए हम दो कॉमन ले सकते हैं क्योंकि दो का भाग चला जाएगा तीन बार। यहाँ पे x है और यहाँ पे भी x है, तो हम x भी कॉमन ले सकते हैं। तो दो कॉमन लिया और x भी कॉमन लिया। अब यहाँ पे देखते हैं क्या बचा। जब दो और x दोनों निकल जाएंगे तो यहाँ पे दो तो नहीं बचेगा क्योंकि दो तो कॉमन निकल गया है, x वर्ग है तो x तो कॉमन निकल गया तो एक x तो यहाँ पे बचेगा ना, क्योंकि दो x थे, एक अगर निकल भी गया तो एक बच गया। तो बची हुई चीज़ें यहाँ पे लिखते हैं ब्रैकेट में प्लस दो तिया छः, कितने बार भाग जा रहा है, दो तिया छः, तीन बार, तो तीन लिखेंगे और x तो ये पूरा निकल गया, इसलिए इस पोजीशन पर कुछ भी नहीं बचा केवल तीन के अलावा। और तीन कहाँ से आया, दो तिया छः। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे प्लस का चिन्ह है तो प्लस लगा दिया। इन दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं निकल रहा है क्योंकि यहाँ पे x है तो यहाँ पे नहीं है, तो कैसे कॉमन निकालेंगे, और यहाँ पे तीन है तो यहाँ पे नहीं है। तो जब कुछ भी कॉमन ना हो तो मैंने आपको बताया था कि एक कॉमन निकालेंगे और चिन्ह कौन सा रहेगा जो यहाँ पे शुरू में लगा। यहाँ पे प्लस है, पहले क्वेश्चन में यहाँ पे माइनस था, लेकिन अब क्या है, प्लस है। और इसको हम लिखेंगे x प्लस तीन ज्यों का त्यों। ज्यों का त्यों क्यों लिखा है, अंदर का चिन्ह क्यों नहीं बदला, क्योंकि जब माइनस कॉमन हो तब यहाँ पे माइनस का चिन्ह होता, तब अंदर का माइनस प्लस में बदलता या प्लस माइनस में बदलता, लेकिन प्लस जब कॉमन हो तो कोई चेंजेस नहीं आते हैं। अब ये दो जगह लिखा हुआ है तो इसे एक जगह लिख दिया x प्लस तीन और बाहर का अंदर कर लिया, तो दो एक्स प्लस एक, तो ये इसके दो गुणनखंड आ जाएंगे। तो उम्मीद है कि आपको इस तरीके के क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। इसके बाद यदि हम तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे तो तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है और यहाँ पे चलेगा हमारा रफ वर्क।
तो आपका पहला स्टेप क्या होता है बताइए, क्या आप बता सकते हैं? जब तक मैं इस सवाल को लिख लेता हूँ, दो एक्स वर्ग प्लस पाँच एक्स माइनस छः, इसको ज्यों कहते हैं। पहला स्टेप ये होता है कि आखिरी वाली संख्या का गुणा पहली वाली संख्या में करते हैं गुणनखंड निकालते समय। आखिरी वाली संख्या क्या है? छः, और छः का गुणा किसमें करोगे? छः में, तो छः छः छत्तीस। अब ऐसी संख्याएँ देखना है जिसका गुणा छत्तीस होता है, तो सबसे पहले होता है छत्तीस एकम छत्तीस, दूसरा होता है बारह तिया छत्तीस, तीसरा होता है नौ चौके छत्तीस, यही होता है ना। चलिए अब इनमें से कोई एक जोड़ा सिलेक्ट होगा, वो कौन डिसाइड करता है? बीच वाली संख्या। बीच वाली संख्या क्या है? पाँच एक्स। तो इनमें से छत्तीस और एक को जोड़ने घटाने से क्या पाँच आता है? नहीं, छत्तीस में एक जोड़ दोगे तो सैंतीस आता है, और अगर ज़्यादा से ज़्यादा छत्तीस में से एक घटा दोगे तो पैंतीस आएगा, तो ये तो हो नहीं सकती। अब बारह और तीन की बात करते हैं। बारह और तीन में अगर बारह और तीन जोड़ दोगे तो पंद्रह हो जाएगा, और बारह में से तीन घटा दोगे तो नौ आएगा, तो ये भी नहीं होगी। अब इसको देखिए, नौ में चार जोड़ते हैं तो तेरह आता है, लेकिन नौ में से चार यदि घटा दें तो पाँच आता है, तो यहाँ पे कुछ बात बनी। तो क्या करना है हमें, लेकिन सोच समझ के, नौ को हमें प्लस का लेना पड़ेगा और चार को हमें माइनस का लेना पड़ेगा। नौ एक्स माइनस चार एक्स लिखेंगे तभी जाके प्लस का पाँच एक्स बनेगा, क्योंकि प्लस की संख्या बड़ी होती है। तो आप समझ रहे होंगे कि हमें अंतर देखना होता है एक्चुअली में कि क्या होता है उन दोनों में। तो बताइए, नौ में से चार घटाएँगे तो पाँच मिलेगा ना, तो ये वाली संख्या और ये वाली संख्या हम ज्यों की त्यों लिखते हैं, तो हमने लिख दी इसको छः एक्स वर्ग और ये माइनस का छः। लेकिन ये जो पाँच एक्स है इसको हम तोड़ के लिखेंगे, वो भी पहले हम पॉजिटिव का नौ एक्स लिख लेंगे और बाद में हम कितना लिखेंगे, बाद में हम लिख लेंगे ये चार एक्स। तो नौ में से चार घटाएँगे तो बचेगा ना पाँच एक्स, और माइनस छः हमारे पास है ही पहले से। ये थोड़ा दूर लिखा है लेकिन आपको ध्यान रखना है कि इसी के साथ है, समझाने के लिए हो गया। तो छः एक्स वर्ग प्लस नौ एक्स माइनस चार एक्स माइनस छः। अब इसको यदि हम आगे सॉल्व करें तो क्या होगा, यहाँ पे चार पद बन चुके हैं, एक दो तीन चार। तो दो में से अलग कॉमन निकालना है और इन दो में से अलग कॉमन निकालना है। चलिए यहाँ पे x है, यहाँ पे x है, तो इन दोनों से हमें x मिल सकता है, तो हमने x कॉमन निकाल लिया। साथ में यहाँ पे क्या है? छः है, तो छः की टेबल में नौ नहीं आता, लेकिन तीन की टेबल में छः भी आता है और नौ भी आता है, तो हम तीन तो कम से कम कॉमन निकाल सकते हैं। तो हमने तीन कॉमन निकाला, तो तीन एक्स कॉमन निकालेंगे तो क्या बचेगा देखते हैं। तीन से पहले भाग देंगे संख्या का संख्या में भाग, तीन दूनी छः, कितने बार गया? दो बार, तो इस ब्रैकेट में दो लिख देंगे। फिर x है यहाँ पे दो की घात, एक x बाहर निकल गया तो एक x बच जाएगा, फिर प्लस लगा है तो प्लस। अब देखिए तीन का नौ में भाग देंगे, संख्या का संख्या में भाग देंगे तो तीन का नौ, कितने बार गया? तीन बार, और x तो पूरा का पूरा कॉमन निकल गया, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा इस तरीके से। अब यहाँ पे माइनस लगा है तो शुरुआती यहाँ तक, क्योंकि हमने दो पद हो चुके हैं, हमने कॉमन निकाल लिया, तो अब तीसरे पद पे आएंगे तो उसका पहले चिन्ह लगाएंगे, किसका है? माइनस का। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे चार है, यहाँ पे छः है, तो चार की टेबल में छः नहीं आता, लेकिन दो की टेबल में चार और छः दोनों आते हैं। कैसे? दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः। किसकी टेबल में आते हैं? दो की टेबल में। तो हम दो कॉमन निकाल सकते हैं और चेक करेंगे क्या एक्स भी कॉमन आएगा। यहाँ पे तो एक्स है, यहाँ पे है क्या एक्स? नहीं है ना, तो हम केवल दो कॉमन निकालेंगे और अब ब्रैकेट बना देंगे। तो पहले पद में दो कॉमन निकालने से क्या बचा? दो दूनी चार, तो दो बचा, दो बार भाग चला गया क्योंकि, और x तो कॉमन है नहीं, तो x यहाँ पे बस बचेगा। फिर यहाँ पे माइनस लगा है और फिर दो तिया छः, तो तीन बार भाग चला जाएगा, लेकिन माइनस कॉमन है तो माइनस का क्या बनेगा? प्लस। तो इस तरीके से जब हम माइनस कॉमन निकालते हैं तो अंदर का जो भी चिन्ह है वो बदलता है, चाहे माइनस का हो तो प्लस का हो, प्लस का हो तो माइनस का। ये अब ये दो ब्रैकेट एक से हैं बिल्कुल, इसका मतलब आपका सवाल सही जा रहा है। अब ये दो जगह लिखे हैं तो इसे एक जगह लिख देते हैं, दो एक्स प्लस तीन, और यहाँ पे ये जो बाहर है इसको हम बाहर लिख देते हैं तीन एक्स माइनस दो। तो इस तरीके से ये दो गुणनखंड आ जाएंगे। इसके बाद चौथा क्वेश्चन जो हमें दिया गया है ये आपके सामने है, तो सबसे पहले हम इसे लिख लेते हैं। तो क्या दिया गया है? तीन एक्स वर्ग माइनस एक्स माइनस चार, और यहाँ पे हमारा रफ होगा। तो सबसे पहले आपका नियम क्या है कि आखिरी वाली संख्या का गुणा पहली वाली संख्या में करेंगे तो चार तिया बारह। अब ऐसी संख्या खोजना है जिनका गुणा बारह होता है, तो सबसे पहले बारह एकम बारह है, फिर चार तिया बारह है, और क्या होता है? और नहीं होता, तो बारह। अब इसमें क्या है, माइनस एक्स लिखा है, तो एक्स के आगे कुछ भी नहीं है तो एक माना जाता है, तो हमें माइनस एक यहाँ पे लिखा मानना है।
तो अब इन दोनों जोड़े में से कोई एक जोड़ा सेलेक्ट होगा, वो कौन डिसाइड करेगा? ये बीच वाली संख्या, बीच वाली संख्या यानी कि माइनस वन। तो बारह और एक को जोड़ने घटाने से क्या माइनस वन आता है? अगर बारह और एक जोड़ दो तो तेरह आएगा, और बारह में से एक घटा दीजिए तो कितना आएगा? ग्यारह आएगा, तो ये तो नहीं है। अब चार में से चार और तीन को जोड़ोगे तो कितना आएगा? सात। लेकिन चार में से तीन घटाओगे तो एक बचेगा, लेकिन हमें तो चाहिए चार में से तीन घटाएंगे तो कितना बचेगा? प्लस का एक, है ना, क्योंकि प्लस की संख्या बड़ी है, चार में से तीन घटाएंगे तो एक बचेगा। लेकिन हमें चाहिए माइनस एक, तो माइनस की संख्या बड़ी कर देंगे और प्लस की संख्या छोटी कर देंगे। तो क्या लिखना चाहिए? माइनस चार एक्स और प्लस तीन एक्स, तो बचेगा ना माइनस का एक्स, क्योंकि माइनस के चार एक्स में से प्लस का तीन एक्स चला जाएगा तो माइनस का एक्स बचेगा ना। इसलिए पहली वाली संख्या और सबसे आखिरी वाली संख्या ज्यों की त्यों। बीच वाली संख्या को क्या लिख सकते हैं? यहाँ पे प्लस का तीन एक्स और माइनस चार एक्स, तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं। या आप, आप चाहें तो माइनस चार एक्स पहले भी लिख दें और तीन एक्स, तो इससे कोई भी फर्क नहीं होता, गुणनखंड वही आते हैं जो आपके आंसर में आएंगे या मेरे आंसर में आएंगे, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे देखिए, इन यहाँ पे चार पद बन गए हैं, एक दो तीन चार। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इन दो पदों में से अलग कॉमन निकालेंगे और इन दो पदों में से अलग कॉमन निकालेंगे। यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है, तो तीन उभयनिष्ठ है, और यहाँ पे एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है, तो एक्स भी उभयनिष्ठ है। तो तीन निकल गया, एक्स भी निकल गया, तो इस पद में क्या बचा? एक एक्स और बचा, क्योंकि दो एक्स थे। तीन निकल गया, एक एक्स निकल गया, दो एक्स थे ना, तो एक एक्स और बच गया प्लस। यहाँ पे तीन एक्स पूरा का पूरा निकल गया, तो कुछ भी नहीं बचा, तो एक माना जाता है। यहाँ पे माइनस है सबसे पहले, तो माइनस कॉमन। अब यहाँ पे चार है और यहाँ पे भी चार है, तो चार कॉमन निकालेंगे। यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एक्स नहीं है, तो एक्स कॉमन नहीं आएगा, तो चार ही कॉमन आ गया, तो एक्स बचा। और माइनस चूंकि कॉमन है, हमेशा याद रखिए माइनस कॉमन है तो अंदर का जो भी चिन्ह है बदल जाएगा, माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा, और चार एकम चार, एक बार भाग चला गया। ये दो ब्रैकेट अगर एक से हैं तो इसका मतलब आपका सवाल सही है। तो इनको दो बार लिखा है तो इसको एक बार लिख देते हैं और एक बार इसको लिख देते हैं जो बाहर लिखा है, तीन एक्स माइनस चार। तो इस तरीके से ये भी चौथे के भी गुणनखंड आ जाएंगे। तो यहाँ पे प्रश्न क्रमांक चार समाप्त होता है।